An urn contain five red and two black balls, ठीक है। रेड बॉल कितनी है? फाइव, ब्लैक कितनी है? टू, ठीक है। Two balls are drawn, two balls are randomly drawn, ठीक है। दो बॉल्स हमें ड्रॉन करनी है, ठीक है। Let x represent the number of black ball. X क्या है? Number of black balls drawn, ठीक है। What are the possible values for x, ठीक है। What are the possible values of x, x की पॉसिबल वैल्यूज बतानी है। Is x a random variable, ठीक है। यार देखो हमें कितनी दो बॉल ड्रॉ करनी है, तो जो केस बनेंगे, जो सैम्पल स्पेस बनेंगे वो क्या आएँगे, उसमें क्या हो सकता है, दोनों रेड बॉल हो सकती है, ठीक है। उसके बाद फर्स्ट बॉल कैसी हो सकती है, रेड। सेकंड बॉल कैसी हो सकती है, ब्लैक, ठीक है। फर्स्ट बॉल कैसी हो सकती है, ब्लैक। सेकंड बॉल कैसी हो सकती है, रेड। और ऐसा भी हो सकता है कि दोनों बॉल क्या हो, ब्लैक हो, ठीक है। तो ये केस बनेंगे। अब अगर ये केस बनेंगे तो उसके लिए वो पूछ रहा है let x denotes the number of black balls, ठीक है। तो यहाँ पर जो एक्स है वो क्या हो जाएगा, जीरो वन, ठीक है, और कितना टू, इससे ज़्यादा नहीं होगा। जीरो यानी कि एक्स क्या है यहाँ पे, नंबर ऑफ ब्लैक बॉल्स, ठीक है। तो जीरो यानी कि दोनों कैसी आ रही हैं, रेड आ रही हैं, ठीक है। अब अगर हम बात करें एक ब्लैक बॉल की, तो ऐसा हो सकता है पहली बॉल रेड हो और दूसरी ब्लैक हो, और, और किस बनता है, फर्स्ट ब्लैक हो और सेकंड क्या हो, रेड हो, ठीक है। अगर हम दो की बात करें तो दोनों क्या आ जाएंगी, ब्लैक, ठीक है, ये आ गई। अब उसने पूछा है क्या कि क्या एक्स रैंडम वेरिएबल है यहाँ पे, हाँ, यहाँ पे जो एक्स है, yes, x is a random variable, random variable. तो एक्स क्या होगा यहाँ पर, रैंडम वेरिएबल होगा, और उसकी वैल्यूज क्या होंगी, हैविंग वैल्यूज जीरो, ऐसे लिखना, हैविंग वैल्यू जीरो, वन और टू। तो ये तुम्हारा सॉल्यूशन है इसका।